नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात करने जा रहे हैं पलंग पर बना शीशा ला सकता है pati patni ke bich दूरियां, शादी के बाद वास्तु अनुसार चुने बिस्तर। विवाह को एक ऐसा रिश्ता माना गया है हमारे यहाँ जो दो लोगों को नहीं बल्कि दो परिवारों को आपस में जोड़ता है। इससे युवक और युवती के जीवन में अनेक प्रकार के बदलाव आते हैं। इसी के साथ परिवार के व्यवहार में बदलाव महसूस करते हैं। विवाह में अनेकों पारिवारिक और धार्मिक मान्यता होती हैं और कुछ को ज्योतिष शास्त्र के साथ भी हमारे यहाँ जोड़ा जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार माना जाता है कि हमारे आसपास कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं जो व्यक्ति के जीवन को प्रभावित करती है। इसी तरह हर कोई चाहता है कि उनके आसपास ऐसी कोई वस्तु नहीं हो जिससे उसके वैवाहिक जीवन पर कोई बुरा प्रभाव पड़े। वास्तु के अनुसार वैवाहिक जीवन पर सबसे अधिक प्रभाव शादीशुदा जोड़े का बिस्तर डालता है। यदि शादी से पहले नए बिस्तर की खरीद के बारे में सोच रहे हैं तो अवश्य ही आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि बिस्तर लोहे का नहीं होना चाहिए। ये नकारात्मक शक्तियों को आकर्षित करने वाली धातु मानी जाती है। लकड़ी के बिस्तर को बनवाना लाभकारी हो सकता है। इसे वास्तु के अनुसार पवित्र माना जाता है। ध्यान रहे कि बिस्तर पर शीशा नहीं लगाओ। ये विभिन्न तरह की ऊर्जाओं को अपनी तरफ आकर्षित करता है, जिससे शारीरिक संबंधों के साथ नींद में भी समस्या आ सकती है। त्रिकोणीय सिरहाने वाले बिस्तर का चुनाव भूलकर भी ना करें। ये बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता। माना जाता है कि बिस्तर में बने बॉक्स पति पत्नी के संबंधों में खटास पैदा करते हैं। इसी के साथ बिस्तर के बीच में किसी भी तरह का डिवाइडर नहीं होना चाहिए। ये पति पत्नियों के बीच दूरियां बढ़ाने का काम करता है। वास्तु के अनुसार माना जाता है कि तकिए के रंग भी एक जैसे नहीं होने चाहिए। इससे पति पत्नी के संबंध मधुर बने रहते हैं।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।